Hello students, today we will read the chapter uses of air. Air air क्या होती है? एयर एयर हमारे चारों तरफ होती है। हम एयर को देख नहीं सकते बट उसे फील कर सकते हैं। हमारी अर्थ पर जितने भी लिविंग थिंग्स हैं वो एयर के थ्रू ही ब्रीथ करते हैं, या हम कह सकते हैं कि जीने के लिए हमें एयर की ज़रूरत होती है। Air is important for us. Air हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। We need air to do some activities. Yes, we need air to do some activities. अभी चैप्टर का क्या नाम है? Uses of air. तो हम आज वही पढ़ेंगे कि जो हमारे जो ये चारों तरफ जो एयर है वो उसके जो यूजेस है क्या क्या है, वो किस काम आती है। फर्स्ट ब्रीदिंग। अभी मैंने बताया कि जो हमारी अर्थ पर जितने भी लिविंग थिंग्स हैं वो एयर के थ्रू ही ब्रीद करते हैं, तो एयर हमारी ब्रीदिंग में हेल्प करती है। नेक्स्ट इज फिलिंग टायर्स। आप सबको पता है ना कि जो हमारे व्हीकल्स के जो टायर होते हैं उसमें क्या भरी होती है? एयर। यस। फ्लाइंग, उड़ने के लिए। जब स्काई में जब ये स्पैरो देखो उड़ रही है ना, तो इन्हें उड़ने के लिए किसकी ज़रूरत है? एयर की। नेक्स्ट इज ड्राइंग क्लोथ्स। कपड़े सुखाने के लिए भी किसकी ज़रूरत होती है? एयर की। नेक्स्ट ब्लोइंग बलून। बलून को फुलाने के लिए भी हमें एयर की ज़रूरत होती है। फ्लाइंग काइट, काइट भी हम एयर की हेल्प से ही उड़ाते हैं। कहते हैं ना जिस दिन अच्छी हवा चल रही होती है तो उस दिन हमारी जो काइट है वो बहुत अच्छी उड़ती है। नेक्स्ट इज ब्लोइंग कैंडल। जब देखो कैंडल, हैप्पी बर्थडे पे आपने सबने कैंडल ब्लो की होगी ना, तो हम क्या करते हैं, अब हम अपनी माउथ से एयर निकालते हैं और जो हमारे माउथ से जैसे एयर निकलती है उसके थ्रू क्या होता है, फिर कैंडल ब्लो होती है। नेक्स्ट इज ब्लोइंग बबल्स। जो बबल्स होते हैं वो ब्लो करने के लिए भी किसकी ज़रूरत होती है? एयर की। Yes. Rotating a paper fan. Paper fan देखा है ना आपने? पेपर फैन, पेपर फैन भी जब हम बहुत तेज भागते हैं हैंड में लेके तो क्या होता है कि हवा चलती है, फिर हवा से क्या होता है, फिर पेपर फैन घूमता है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये क्या थे? ये थे यूजेस ऑफ एयर। और आप क्या करते हो जब गर्मी में फैन चलाते हो तो उससे भी हमें क्या मिलती है? हवा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आपको भी मुझे बताना है कि और क्या-क्या यूजेस हैं एयर के, एयर और कहाँ-कहाँ यूज होती है। Okay students, bye bye, have a nice day.